Hello my precious friend, welcome back to my channel which is Sanchita quick healthy and tasty. मैं हूं संचिता बेसरा और एक नई रेसिपी लेकर किचन में आ गए हैं। आज का रेसिपी बहुत स्वीट है, यानी कि आज हम कुछ मीठा बनाने वाले हैं। ये रेसिपी बहुत इजी है, सभी बना सकते हैं, सिर्फ कुछ चीज़ों को आपको ध्यान में रखना होगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे हाफ Pineapple लिया है और जो हाफ था उसको हमने खा लिया है और ये बच गया था, तो इसीलिए मैं आप लोगों को ये बचा हुआ Pineapple से पुडिंग बनाकर दिखाऊंगी। सबसे पहले Pineapple को अच्छी तरह से हम काट लेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए पूरा Pineapple का ज़रूरत नहीं है। ये हाफ Pineapple से 10 से 12 जन के लिए पुडिंग बनकर तैयार होगा। तो हम अच्छी तरह से Pineapple को काट लेंगे, छील अच्छी तरह से इसका छिलका को उतार लेंगे। Pineapple के छिलके को हमने छील लिया है, ये देखिए आप देख सकते हैं। और ये जो इसको बोलते हैं Pineapple के आँख, इसको भी हम अच्छे से निकाल लेंगे। सीजनल फ्रूट खाना सभी के लिए बहुत ज़रूरी है और सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इस समय बाज़ार में बहुत सारे Pineapple उठ रहे हैं, बहुत सारे Pineapple मिल रहे हैं, तो आप खरीदिए, खाइए। और जब आप Pineapple खाते खाते बोर हो जाएंगे तब आप Pineapple की पुडिंग बनाकर ज़रूर खाइए। मेरी इस रेसिपी को देखने के बाद सबसे पहले हमने Pineapple को राउंड में एक लेयर हमने काट लिया है, पतला सा, जितना पतला आपसे हो सके उतना पतला करके एक लेयर आप काट लीजिए। इसके बाद बाकी Pineapple को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए, जिस तरह से मैं कट कर रही हूँ। ये मोटा वाला पार्ट है, ये थोड़ा सख्त होता है, इसलिए मैं इसको काट कर फेंक रही हूँ। आप Pineapple को काटने के बदले ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। मेरे पास फ़िलहाल ग्रेटर नहीं है तो इसीलिए मैं इसको काट रही हूँ। आपके पास ग्रेटर है तो आप ग्रेट कर लीजिए, तो इससे आपको बनाने में बहुत आसानी होगा। इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में सारे Pineapple को काट लेंगे। हमने सारे Pineapple को काट लिया है। अब चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ। यहाँ पे कढ़ाई को हमने गरम करने के लिए रख दिए थे। अब इस गरम कढ़ाई में हम Pineapple को डालेंगे। और ये देखिए Pineapple को गरम कढ़ाई में डालते ही कैसे रस छोड़ने लगे हैं Pineapple, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम देंगे 2 चुटकी नमक। नमक देने से ये बहुत जल्दी गल जाएगा, बहुत जल्द नरम हो जाएगा। नमक देने के बाद अच्छी तरह से चला लेंगे। इस समय गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पर रखे हैं।
और गैस की फ्लेम को मीडियम पर रख के ही इसको गलाना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Pineapple कितना रस छोड़ रहे हैं। अगर आप गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे तो ये कढ़ाई के तले में बहुत जल्दी रस सूख के कढ़ाई के तले में लग सकता है, तो इसलिए मीडियम गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखिए। करछी से दबाते हुए रस को निकालिए, यानी कि Pineapple को नरम कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Pineapple को हमने नरम कर लिया है। अब इसमें हम चम्मच से पाँच चम्मच और कटोरी से छोटे कटोरी में शक्कर देंगे। शक्कर आप अपने स्वाद के अनुसार कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। Pineapple ज़्यादा मीठा है तो कम शक्कर दीजिए, थोड़ा खट्टा है या खट्टा ज़्यादा है तो आप थोड़ा ज़्यादा शक्कर दीजिए। शक्कर को अच्छी तरह से मेल्ट होने तक इसको हम पकाएंगे। ये देखिए शक्कर का एक भी दाना नहीं रहना चाहिए। और अगर Pineapple आपका नरम नहीं हो रहा है तब आप इसमें पानी भी थोड़ा पानी दे सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा करके पानी दें और Pineapple को अच्छी तरह से नरम कर लीजिए। शक्कर अच्छे से घुल गया है। अब गैस की फ्लेम को बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक एक कटोरी में हमने चार बड़े चम्मच पाउडर मिल्क लिया है, उसमें हम गर्म पानी डालेंगे और गाढ़ा करके इसको घोल लेंगे। इसको लिक्विड ही नहीं बनाना है, गाढ़ा ही रखना है। Pineapple की पुडिंग बनाने के लिए हमने पाउडर वाला दूध लिया है। गाय का दूध या फिर पैकेट वाला दूध हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि Pineapple खट्टा होता है तो दूध फटने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम पाउडर वाला दूध ले रहे हैं। आप भी मिल्क पाउडर ही यूज़ करें। मिल्क पाउडर को हमने अच्छे से घोल लिया है। अब इसको हम साइड में रख के एक बर्तन ले लेते हैं जिसमें हम एक अंडे को फोड़ लेंगे। इस पुडिंग को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक अंडे का यूज़ किया है। अगर आपको दो अंडे देना है या फिर तीन अंडे देना है तो आप दे सकते हैं, कोई बात नहीं। अंडे देने से, ज़्यादा अंडे देने से आपका पुडिंग थोड़ा मोटा बनेगा। इस पुडिंग को बनाते वक्त आप दो चीज़ों की ध्यान रखिए। एक, Pineapple अगर आपके ना गले तो आप इसमें पानी देकर Pineapple को गला लीजिए और इसमें एक से भी ज़्यादा अंडा आप यूज़ कर सकते हैं। अंडे को हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब इसमें हम मिल्क पाउडर की मिक्सचर को इसमें डालेंगे। Pineapple की पुडिंग बनाते वक्त अगर आपको कोई भी दिक्कत हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं जल्द से जल्द सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। सारे मिक्सचर को हमने डाल दिया है। अब इसको अंडे के साथ अच्छी तरह से मिलाना है जिससे कि कोई भी गुठली या फिर लम्स इसमें ना रहे।
और ये बर्तन में, कटोरी में थोड़ा सा पाउडर का मिक्सर रह गया है, इसमें थोड़ा गर्म पानी देके इसको घोल लेंगे और इसको भी हम उसमें डाल देंगे, जिससे कि थोड़ा भी चीज़ वेस्ट ना हो। मिल्क पाउडर के मिक्सचर और अंडे को अच्छे से घोल लिया है। अब इसमें हम इलायची पाउडर देंगे। मैंने यहाँ पे तीन इलायची को कूट के इसका पाउडर मैं इसमें दे रही हूँ। अगर आप एक से ज़्यादा अंडे का यूज़ कर रहे हैं तो आप तीन के बदले छः इलायची पाउडर उसमें दें। जितना ज़्यादा आप अंडे यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा आपको इलायची पाउडर देना पड़ेगा, नहीं तो अंडे का स्मेल आएगा। इलायची पाउडर को अंडे और मिल्क पाउडर के साथ अच्छे से घोल लिया है। अब इसमें हम देंगे Pineapple, जिसको हमने ठंडा होने के लिए रख दिए थे। ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसको हम इसमें डाल देंगे, पूरा डाल देना है। Pineapple के मिक्सचर अच्छे से ठंडा होने के बाद ही आप इसमें डालिएगा, नहीं तो इसमें अंडा है और अंडा कुक हो सकता है आपका। पैन में देने से पहले ही ये कुक हो सकता है, इसलिए Pineapple का मिक्सचर अच्छी से ठंडा हो जाए इसके बाद ही आप अंडे वाले मिक्सचर में इसको डालिए। पूरा डाल देंगे और यहाँ पे हमने पूरा डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिलाएंगे, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए, अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ। कढ़ाई को हमने गरम कर लिया है और इस गरम कढ़ाई में अब हम देंगे थोड़ा सा बटर। आप यहाँ पे बटर के बदले रिफाइंड ऑयल भी दे सकते हैं, एक चम्मच। बटर देने से बहुत अच्छा खुशबू आएगा, इसलिए मैं यहाँ पे बटर दे रही हूँ। बटर मेल्ट हो जाने के बाद चारों तरफ थोड़ा सा फैला लेंगे, जिससे कि Pineapple की स्लाइस जब इसमें हम देंगे वो कढ़ाई के तले में ना चिपके। हमने अच्छी तरह से फैला लिया है। अब इसमें Pineapple की स्लाइस को, जिसको हमने राउंड करके काट कर रखे थे, इसको इसमें देंगे। एक तरफ पाँच मिनट पकाएंगे और इसके बाद हम दूसरे तरफ भी पाँच मिनट पकाकर इसको नरम कर लेंगे। और इस समय गैस की फ्लेम को एकदम कम करके रखना है, एकदम लो पे रखना है, नहीं तो ये कढ़ाई के तले में लगकर जल सकता है। अब इसमें हम देंगे छोटे कटोरी में एक कटोरी शक्कर। शक्कर देने के बाद शक्कर को हम कैरमलाइज कर लेंगे और ये पूरा पार्ट मैं सिर्फ गार्निशिंग के लिए कर रही हूँ। अगर आपको ये बहुत झमेलादार लगे तो आप ये वाला पार्ट स्किप कर सकते हैं।
शक्कर ब्राउन कलर आने तक इसको हम पकाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं शक्कर धीरे-धीरे ब्राउन हो रहा है। ये देखिए, शक्कर को कैरामलाइज करते वक्त आप एक चीज़ों की फिर से ध्यान रखिए। अगर कैरामलाइज करते वक्त आपकी शक्कर कढ़ाई के तले में लग रहा है, जम रहा है, तो आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी का छींटा भी मार सकते हैं, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा सख्त ना हो। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और बहुत जल्दी-जल्दी जिस बर्तन में हम पुडिंग बनाएंगे उस बर्तन में बटर लगा लेंगे। यहाँ पे हमने बटर को लगा लिया है और, और उस बर्तन में हम कैरमलाइज़ किया हुआ शक्कर और Pineapple की स्लाइस को डाल देंगे। इसको गैस से उतारने से पहले आप Pineapple को भी एक बार चेक कर लीजिएगा कि Pineapple नरम हुआ है या नहीं। मैंने भी चेक कर लिया था। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैरमलाइज़ किया हुआ शक्कर अच्छे से जम गया है, ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम वो अंडा, दूध और Pineapple के मिक्सचर को इसमें डाल देंगे। ये भी पूरा ठंडा होने के बाद ही आप इसमें डालिए, नहीं तो इसमें भी अगर आप गर्म रहते इसको डाल देंगे तो ये अंडा कुक होने का चांसेस है। इसलिए कैरमलाइज़ किया हुआ शक्कर ठंडा हो जाए तभी आप ये Pineapple की मिक्सचर इसमें डालिए। मिक्सचर को डाल देने के बाद अब इसको हम कवर करेंगे और यहाँ पे मैंने कवर करने के लिए एल्युमिनियम फॉइल का यूज़ किया है। अगर आपके पास एल्युमिनियम फॉइल नहीं है तो कोई भी स्टील या फिर एल्युमिनियम का ही ढक्कन से इसको अच्छे से ढक सकते हैं। मेरी इस रेसिपी देखने के बाद आप भी घर पे Pineapple pudding बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइए आप लोगों को Pineapple pudding कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते वक्त पास में जो घंटी है यानी कि नोटिफिकेशन बेल, उसको ऑन करके ऑल पे क्लिक कर दे, जिससे कि जब भी मैं कोई नई रेसिपी बनाऊंगी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और सबसे पहले आप मेरी नई रेसिपी को देख पाएंगे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा पानी लिया है और उसको अच्छे से गर्म कर लिया है, यानी कि गर्म करने के लिए रख दिया है। और इसके ऊपर स्टैंड देंगे और इस स्टैंड के ऊपर हम ये पुडिंग वाला बर्तन को अच्छे से रख देंगे। पुडिंग वाला बर्तन को रख के ऊपर से और एक ढक्कन से इसको हम ढकेंगे और थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए धीमी आंच में इसको हम पकने देंगे। इसको पकने में थोड़ा समय लगता है। इसको हमने फोर्टी मिनट्स पका लिया है। इसके बाद इसको हमने इसमें ही ठंडा होने के लिए रख दिए थे और ये अच्छे से ठंडा भी हो गया है। आप देख सकते हैं मैंने इसको हाथों से ही निकाल लिया है। अब इसको खोल कर देखते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं पुडिंग एकदम बनकर तैयार है। ये देखिए, ये साइड से भी अपने आप ही छूट रहा है। इसको ऐसा ही होना चाहिए। थर्टी मिनट्स हो जाने के बाद इसका साइड आप चेक कर लीजिए। इसको आप कैसे पता चलेगा आपको कि ये पका है या नहीं? इसका साइड देखकर आपको पता चल जाएगा ये पका है या नहीं। अगर साइड से ये सेट हो जाए तब आप समझिए ये अच्छे से पक गया है। और अगर साइड से ये गीला गीला लगे, ये साइड से चिपका लगे, तो आप समझिएगा कि इसको और थोड़ी देर के लिए पक, पकने देना है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आपका पुडिंग अच्छे से पका है या नहीं, अगर आप चाकू के मदद से चेक करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा। आप इस पुडिंग का साइड अच्छे से नोटिस करिएगा। साइड से ये बर्तन में चिपक जाएगा और एकदम अच्छे से सेट हो जाएगा, तभी आप समझिएगा कि ये पुडिंग आपका बनकर तैयार है। मैंने यहाँ पे बर्तन में इसको निकाल लिया है। अब इसको धीरे-धीरे करके हम बर्तन को उठा लेंगे। और ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पुडिंग बनकर तैयार है। बर्तन में थोड़ा सा भी लगा नहीं है क्योंकि हमने इसमें बटर दिया था, इसलिए बहुत आसानी से ये निकल गया है। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा, कितना अच्छा दिख रहा है। कैरमलाइज किया हुआ शक्कर भी आप साइड से देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा कलर भी इसका वैसा का वैसा ही है और बहुत अच्छा बनकर तैयार है। मैं आशा करूँगी आप सभी को ये रेसिपी बहुत अच्छा लगेगा। अगर इसमें हम और दो अंडे देते तो ये पुडिंग और भी थोड़ा सा मोटा बनता। आपको ज़्यादा मोटा चाहिए पुडिंग तो आप और दो अंडा इसमें दे सकते हैं, लेकिन दो अंडा देने से इलायची पाउडर भी आपको थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा भी मत दीजिएगा, नहीं तो ये Pineapple का धीमी धीमी स्वीट खुशबू और स्वाद आपको नहीं मिलेगा। Thank you so much friend, मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए। मैं आशा करती हूँ आज का रेसिपी आप सभी को बहुत अच्छा लगा है। आप भी मेरी रेसिपी को देखने के बाद घर पे Pineapple pudding बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइए आप लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा। मेरी वीडियो को आप अच्छे से देखें, इसके बाद आप पुडिंग बनाइए। मैं आशा करूँगी आपका पुडिंग भी बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। इस रेसिपी को मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके बनाया है। अगर आपको फिर भी इसको बनाने में कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं जल्द से जल्द आपको आंसर देने की कोशिश करूँगी।
आप लोगों के साथ फिर जल्द ही मुलाकात होगी एक नई quick healthy and tasty recipe के साथ। तब तक आप मेरी बाकी रेसिपीज़ को ज़रूर देखें। मैं आशा करती हूँ आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छा लगेगा और बाकी रेसिपी देखने के बाद आप लोगों को कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.